Samsung S23 Ultra versus iPhone 15 Pro detailed camera comparison in 2023। Pakistan के अंदर वाहिद पहला ऐसा चैनल है जो आपको इन दोनों फ़ोन्स का डिटेल कैमरा टेस्ट प्रोवाइड करने वाला है और ये सब आप लोगों की वजह से हुआ है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इनकी कैमरा स्पेसिफिकेशन की। अगर आप S23 Ultra की बात करें तो इसकी बैक पे हमें 200 मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिलता है मेन लेंस, और वहीं पर अगर आप बात करते हैं iPhone 15 Pro की तो इसके बैक के ऊपर हमें 48 मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिलता है। तो रियल लाइफ में इनके कैमराज में कितना डिफरेंस है और पाकिस्तान में हमारी स्किन टोन के हिसाब से इसका पोर्ट्रेट वगैरह हमें किस तरह का रिजल्ट प्रोवाइड करता है, सारा कुछ आप हम इस वीडियो में डिटेल में टेस्ट करने वाले हैं। तो आ जाइए अब इनके कैमरा सैंपल की तरफ।
तो ये वाली वीडियो Recording दोनों मोबाइल में सिनेमैटिक मोड आईफोन के अंदर और वहीं पे पोर्ट्रेट वीडियो S23 ultra के अंदर रिकॉर्ड हो रही है। तो यहाँ पे आप इसका डिटेल वगैरह देख सकते हैं किस तरह की आ रही है, दोनों की एज डिटेक्शन किस तरह की देखने को मिल रही है। और बैक साइड के ऊपर मेरे हार्श लाइट भी है तो आपको अंदाजा हो जाएगा। एक बार मैं खड़ा हो जाता हूँ, आपको घूम के इसके थोड़े से फ्रेम शिफ्ट दिखा देता हूँ हमें किस तरह के देखने को मिलते हैं। और एक और चीज़ मैं थोड़े से कई लीव्स करीब ले आता हूँ जहाँ पे आप देखेंगे कि इसका फोकस हमें किस तरह का देखने को मिलता है। यहाँ पे मैं पीछे चला जाता हूँ तो यहाँ पे आपको आइडिया होगा कि इस दोनों में से हमें एज डिटेक्शन किसकी अच्छी देखने को मिलती है। और स्टेबलाइजेशन की बात करते हैं तो सिनेमैटिक वीडियो के अंदर इस टाइम मैं चल रहा हूँ तो आपको स्टेबलाइजेशन का भी अंदाज़ा हो जाएगा। अगर आप मेरी तरह इस तरह की टेक वीडियो बनाते हैं तो आपको किस तरह का बैकग्राउंड ब्लर देखने को मिलता है। यह सबसे मेन पार्ट था क्योंकि इस बार आईफोन ने काफ़ी काम किया अपने सिनेमैटिक के ऊपर, लेकिन S23 का भी एज डिटेक्शन कमाल होती है। तो अब देखिए आप इन दोनों में से किसका रिजल्ट हमें बेहतर देखने को मिलता है हमारी स्किन ट्यून के हिसाब से और पाकिस्तानी रीजन के हिसाब से। ये वाली वीडियो Recording दोनों मोबाइल के अंदर 4K 60 fps के ऊपर हो रही है, जहाँ पे बैक साइड से बिल्कुल हार्श लाइट आ रही है। तो आप देख सकते हैं दोनों में से कौन सा फोन अच्छे से डिटेल मैनेज कर पा रहा है और चेहरे के ऊपर ऑब्जेक्ट की डिटेल वगैरह भी आप देख सकते हैं कि हमें किस तरह की देखने को मिलती हैं। तो एक बार घूम के मैं आपको इनके फ्रेम शिफ्ट भी दिखा देता हूँ कि दोनों में से फ्रेम शिफ्ट किसके हमें स्मूथ देखने को मिलते हैं। और एक बार चल के मैं आपको इनकी स्टेबलाइजेशन भी ज़रूर दिखाना चाहूँगा कि दोनों में से ज़्यादा स्टेबल वीडियो किसके देखने को मिलती है। तो यहाँ फर्स्ट इंप्रेशन में मुझे S23 Ultra की वीडियो लाइटली ज़्यादा स्टेबल देखने को मिल रही है 4K 60 fps के ऊपर। और एक और बात कि 4K 60 fps के ऊपर आप आईफोन के अंदर अल्ट्रा वाइड लेंस के अंदर शिफ्ट कर सकते हो, जबकि S23 के अंदर अल्ट्रा वाइड लेंस में शिफ्ट नहीं कर सकते। और मैक्सिमम जूम 9x तक देखने को मिलती है। और वहीं पे हमें अगर 4K के ऊपर बात करते हैं तो 10x तक मैक्सिमम जूम देखने को मिलती है S23 Ultra के अंदर। तो ओवरऑल फिलहाल 4K के ऊपर डेफिनेटली विनर है iPhone 15 Pro, because ultra wide lens और उसके साथ साथ बाकी 3x lens के अंदर भी हम शिफ्ट कर सकते हैं। तो कलर वगैरह भी देख सकते हैं, यहाँ पे मुझे आईफोन के लाइटली ज़्यादा बेहतर देखने को मिल रहे हैं। एक बार मैं आपको 4K 60 fps के सैंपल भी दिखा देता हूँ।
सेम कंडीशन में यहाँ पे 1080p 60 fps के ऊपर रिकॉर्डिंग हो रही है दोनों मोबाइल के अंदर। यहाँ पे आप डिटेल वगैरह देख सकते हैं कि हमें किस तरह की देखने को मिलती हैं, और मैं आपको इनका फोकस भी दिखा देता हूँ कि दोनों में से कौन सा फ़ोन फोकस फास्ट करता है। ये मैंने बैक साइड पे शिफ्ट किया और ये मैंने लीव्स के ऊपर फोकस करने की कोशिश की, यहाँ दोनों मोबाइल ही नहीं कर पा रहा है। यहाँ पे मैं बैक साइड पे शिफ्ट कर दूंगा लीव्स के ऊपर, तो दोनों का फोकस तो मुझे ओवरऑल तकरीबन सेम देखने को मिलता है। और एक बार मैं चल के आपको स्टेबलाइजेशन दिखा देता हूँ कि स्टेबलाइजेशन में कितना डिफरेंस है। तो दोनों मोबाइल की स्टेबलाइजेशन भी मुझे एग्जैक्टली सेम देखने को मिल रही है। और अगर आप 1080p
तो यहाँ पे अल्ट्रा वाइड लेंस के अंदर शिफ्ट करता है S23 ultra, और आईफोन तो करता ही करता है। और मैक्सिमम जूम की बात करते हैं तो S23 ultra हमें मैक्सिमम जो जूम प्रोवाइड करता है वो 20x तक प्रोवाइड करता है अपना 1080p 60 fps के ऊपर। वहीं पे मैक्सिमम जूम iPhone 15 Pro 9x तक प्रोवाइड करता है। तो यहाँ पे 1080p के अंदर S23 ultra winner है because हमें ज़्यादा जूम प्रोवाइड करता है, बेटर स्टेबलाइजेशन देखने को मिलती है और कलर वगैरह आप देख सकते हैं ओवरऑल मुझे अच्छे देखने को मिल रहे हैं दोनों फ़ोन के।
ये वाली वीडियो रिकॉर्डिंग हो रही है iPhone 15 Pro के अल्ट्रा वाइड लेंस के साथ 1080p 60 fps के ऊपर। अगर आप व्लॉगिंग करना चाहते हैं तो आप कुछ ये वाला एंगल यूज़ करेंगे और उसके साथ साथ स्टेबलाइजेशन आप देख सकते हैं। मैं इस टाइम चल रहा हूँ तो आपको कितनी स्टेबल वीडियो देखने को मिल रही है। और एक बार घूम के मैं आपको फ्रेम शीट भी दिखा देता हूँ। और एक चीज़ के मैं यहाँ पे सूरज को बिल्कुल अपने बैक साइड पर ले आया हूँ तो आपको यहाँ पे इसकी डायनेमिक रेंज का भी अंदाज़ा हो जाएगा। इस टाइम स्क्रीन मेरी अपोजिट साइड पे है तो आप ज़्यादा अच्छे से बेहतर आइडिया लगा पाओगे कौन सा फ़ोन अच्छे रिजल्ट प्रोवाइड करता है। एक बार यहीं पे मैं शिफ्ट करता हूँ S23 ultra के ऊपर। तो यहाँ पे ये वाली जो वीडियो रिकॉर्डिंग हो रही है ये वाली S23 ultra के अल्ट्रा वाइड लेंस के साथ हो रही है 1080p 60 fps के ऊपर। अगर आप व्लॉगिंग का सोच रहे हो इस मोबाइल के साथ तो आपको कुछ इस तरह का रिजल्ट देखने को मिलेगा। एक बार घूम के मैं आपको फ्रेम शिफ्ट भी दिखा देता हूँ। और स्टेबलाइजेशन की बात करते हैं तो इस टाइम मैं चल रहा हूँ तो आपको इसकी स्टेबलाइजेशन का भी आइडिया हो जाएगा। इस टाइम मेरा चेहरा शेडो एरिया में है और एक बार मैं सूरज को अपने बैक साइड पे ले आता हूँ। एग्जैक्टली इसी जगह मैंने आईफोन को भी बैक साइड पे लाया था, तो यहाँ से आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि हमें दोनों में से किसका रिजल्ट ज़्यादा बेहतर देखने को मिलता है, डायनेमिक रेंज किसकी ज़्यादा बेहतर है for our vlogging purpose. Stabilization की बात करते हैं तो हमें आईफोन के अंदर एक्शन मोड देखने को मिलता है और वहीं पे S23 ultra के अंदर हमें अल्ट्रा स्टडी देखने को मिलता है। तो दोनों के मैंने ऑन कर लिया है। एक मिनट में भागता हूँ और आपको इनकी स्टेबलाइजेशन दिखाता हूँ कि किसकी अच्छी है। तो यहाँ पे मैंने आपको भाग के दिखा दिया कि दोनों में से किसकी स्टेबलाइजेशन अच्छी देखने को मिलती है। मैं काफ़ी ज़्यादा तेज़ भाग रहा था तो आपको आइडिया हो जाएगा कि दोनों में से किसकी स्टेबलाइजेशन ज़्यादा बेहतर है।
ये वाली वीडियो रिकॉर्डिंग दोनों मोबाइल के फ्रंट कैमरा से हो रही है 1080p 60 fps के ऊपर, जहाँ पे आप डिटेल्स वगैरह देख सकते हैं किस तरह की देखने को मिल रही है। अगर आप फर्स्ट इंप्रेशन की बात करते हैं तो मेरे ख्याल में iPhone 15 Pro काफ़ी अच्छे से डिटेल कवर कर पा रहा है। वहीं पे अगर आप S23 ultra की बात करते हैं तो इसके कलर्स वलर्स थोड़े मुझे अजीब से देखने को मिल रहे हैं चेहरे के ऊपर। वहीं पे जहाँ बैक साइड से हार्श लाइट आ रही है वहाँ आप देख सकते हैं कि मेरा नहीं ख्याल कि S23 ultra अच्छे से कवर ना कर पा रहा हो। iPhone 15 से ज़्यादा अच्छी डायनेमिक रेंज दे रहा है। आप यहाँ पे स्काई देख सकते हैं, ब्लू कवर कर पा रहा है S23 ultra. लेकिन 15 Pro की बात करते हैं तो वो बैक साइड को भी थोड़ा सा
ओवर एक्सपोज कर पा रहा है और यहाँ पे हार्श लाइट आ गई है मेरे चेहरे के ऊपर, तो आपको आइडिया हो जाएगा कि दोनों में से किसका रिजल्ट हमें बेहतर देखने को मिलता है। तो और इस टाइम बिल्कुल बैक साइड पे मैं सूरज को भी ले आया हूँ, तो आपको यहाँ पे भी पता चल जाएगा। लेकिन अगर आप फर्स्ट इंप्रेशन में अच्छी वीडियो की बात करते हैं तो वो मुझे यार आईफोन की ही देखने को मिल रही है। अब आ जाइए इनके ज़रा फ़ोटो सैंपल की तरफ।
अब बात कर लेते हैं पोर्ट्रेट की। अगर आप पोर्ट्रेट्स की बात करते हैं तो दोनों मोबाइल में आप 2x, 3x और उसके साथ साथ 1x के ऊपर भी पोर्ट्रेट क्लिक कर सकते हैं। तो ये वाली पिक्चर आप देख सकते हैं, मैंने 1x के ऊपर क्लिक किया है तो यहाँ पे आईफोन ने ब्लर नहीं किया, जबकि S23 ultra ने कर दिया था। ये वाली 3x के ऊपर क्लिक की थी, ये वाली मैंने 2x के ऊपर क्लिक की है, उसके साथ साथ ये वाली पिक्चर मैंने 1x के ऊपर क्लिक की है। तो ओवरऑल तीनों फ़ोन ही पोर्ट्रेट के लिहाज से बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छा एज डिटेक्शन देते हैं, शार्प एजेस आते हैं। और उसके साथ साथ यहाँ पे आप देख सकते हैं बिल्कुल बैक साइड से हार्श लाइट थी तो भी दोनों ने अच्छा काम किया। तो मेरे ख्याल में एज टू एज हैं दोनों फ़ोन, दोनों में से कोई भी कंसिडर कर लो, आपको ज़्यादा डिफरेंस फील होने वाला नहीं है। जहाँ पे मैंने इसीलिए ग्लासेस भी लगाई हुई थी, मोबाइल को भी पकड़ा, लीव्स को भी पकड़ के पिक्चर क्लिक की, ओवरऑल हर किस्म के सिचुएशन में पिक्चर क्लिक की। यहाँ पे आप देख सकते हैं तो इसने बहुत अच्छे से वेल मेंटेन किया। पोर्ट्रेट के लिहाज से आप किसी को भी बाय करो, प्रॉब्लम नहीं आएगी। उसके बाद अगर नॉर्मल फोटोग्राफी की बात करते हैं तो यहाँ पे भी मुझे ज़्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिला। पहली बार ऐसा हुआ है कि मैं एक आईफोन को सैमसंग के साथ कंपेयर कर रहा था तो मुझे सैमसंग के फ़ोन के कलर अलग नहीं लग रहे थे, अलग ज़रूर थे लेकिन इतने ज़्यादा डिफरेंस नहीं था जितने एक iOS या एंड्रॉयड फंक्शन के दरमियान होता है। थोड़े से बूस्टेड कलर ज़रूर थे S23 ultra के, लेकिन ओवरऑल मुझे दोनों की पिक्चर तकरीबन सेम ही देखने को मिल रही थी, सेम ही डायनामिक रेंज थी, सेम ही डिटेल्स थी। हाँ, एक प्रॉब्लम ज़रूर मुझे देखने को मिला है आईफोन के अंदर कि उसका ऑटो फोकस ज़्यादा फास्ट काम नहीं कर रहा था, जबकि S23 ultra का ऑटो फोकस बहुत अच्छे से काम कर पा रहा था। जैसे मैं किसी क्लोजअप ऑब्जेक्ट के पास करता था फ़ौरन से फोकस ले लेता था, जबकि अगर आप iPhone 15 Pro की बात करते हैं तो उस पे का मुझे ज़्यादातर क्लोजअप के ऊपर टैप टू फोकस करना पड़ा है, अपने आप फोकस नहीं कर पा रहा था क्लोजअप शॉट्स के ऊपर। तो मेरे ख्याल में पोर्ट्रेट्स के लिहाज से मुझे लाइटली ज़रूर इंप्रूव देखने को मिला है S23 ultra, बाकी इतना ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, कोई भी कंसिडर कर लिए मसला नहीं आने वाला। अब अगर सेल्फी की बात करते हैं तो यहाँ पे मुझे दोनों का रिजल्ट तकरीबन सेम देखने को मिला, ज़्यादा डिफरेंस मुझे नहीं नजर आया दोनों फ़ोन के अंदर। अब अगर नाइट मोड की बात करते हैं तो यहाँ पे मुझे S23 ultra का नाइट मोड लाइटली ज़्यादा इंप्रूव लगा। अगर आप नाइट मोड ऑन कर लेते हैं सेटिंग से जाके तो आपको ज़्यादा अच्छी पिक्चर देखने को मिलती है और ओवर कंट्रास्ट भी नहीं करता जैसे कि आईफोन करता है शार्पनेस बढ़ाने के चक्कर में। ऐसी चांद की पिक्चर तो आप ले ही सकते हैं।
तो दोनों मोबाइल का डिटेल्ड कैमरा रिजल्ट आपने देखा। अगर आप मेरे कंक्लूजन की बात करते हैं तो डेफिनेटली स्टिल इस टाइम भी सिनेमैटिक मोड में मुझे आईफोन से बेहतर S23 ultra लगा है। लेकिन अगर आप बाकी वीडियोग्राफी की बात करते हैं ना, जैसे कि बैक साइड से हार्श लाइट आ रही है, व्लॉगिंग की बात करते हैं, फेस के ऊपर हार्श लाइट पड़ी है,
फेस शेडो के अंदर है, बैक साइड के ऊपर हार्श लाइट है, तो वहाँ पे हर जगह पे मुझे आईफोन ने ज़्यादा वीडियोग्राफी बेहतर प्रोवाइड किया है, चेहरे पे डिटेल ज़्यादा अच्छे से मैनेज कर पा रहा था और फ्रंट कैमरा में भी ज़्यादा बेहतर काम कर पा रहा था। स्टिल वही पुरानी बात के वीडियोग्राफी में डेफिनेटली मुझे आईफोन ज़्यादा बेहतर लगा है। लेकिन अगर आप बात करते हैं S23 ultra की, तो पोर्ट्रेट्स मोड में मुझे ज़्यादा अच्छे से रिजल्ट प्रोवाइड किए हैं इसने। मेरे साथ जो मेरी टीम थी उनको कहीं ना कहीं ज़्यादा बेहतर लग रहा था आईफोन, लेकिन ज़्यादातर मेजोरिटी केसेस में मुझे S23 ultra के पोर्ट्रेट ही ज़्यादा पसंद आए। बाकी नॉर्मल फोटोग्राफी वगैरह की बात करते हैं तो वहाँ पे कोई इतना ज़्यादा खास डिफरेंस नहीं था। पोर्ट्रेट के साथ साथ अगर आप क्लोजअप शॉट्स की बात करते हैं तो आईफोन के अंदर भी मुझे रेडार सेंसर देखने को मिलता है बैक साइड के ऊपर, लेकिन S23 ultra का जो हमें लेज़र है वो ज़्यादा फास्ट फोकस करता हुआ देखने को मिला है। तो ओवरऑल मेरे ख्याल में अगर आपने फोटोग्राफी वगैरह करनी है, नॉर्मल यूज़ करना है, अगर आप एक बिजनेसमैन टाइप बंदे हैं तो आपको S23 ultra की तरफ ही जाना चाहिए। आपको ज़्यादा अच्छी पोर्ट्रेट्स फोटोग्राफी और उसके साथ साथ और भी काफ़ी अच्छे फीचर देखने को मिल जाते हैं। लेकिन सिर्फ आपने व्लॉगिंग करनी है, आपका वीडियोग्राफी का काम है, मेन ज़रूरत आपकी कैमरा है, तो आप आईफोन को ही कंसिडर करिएगा, आपको ज़्यादा बेहतर वीडियोग्राफी प्रोवाइड कर देगा। बाकी इस तरह की वीडियो मैं इस चैनल पर डालता रहता हूँ। किसी किस्म का कोई क्वेश्चन हो तो आप मुझे नीचे कमेंट में ज़रूर पूछ सकते हो। अब अपने भाई को दीजिए इजाज़त, मिलते हैं किसी नेक्स्ट और बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।